योगित योगिं के बारह हम अभ्यास करेंगे इसमें दोडने वाले अभ्यास, बैटने वाले अभ्यास, जुखने वाले अभ्यास है और ये अभ्यास करने से हमारे सरीर के अंदर जो भी रक्ष का परभाव है वो संतुलित होता है और हमारी कोशिकाएं जागरित होती है तो आईए पहले धीरे धीरे हम दोडने वाला भ्यास करते हैं इसमें धीरे धीरे सांसों को भरते हुए दोडने का भ्यास करेंगे धीरे धीरे जितना आप सांस भरेंगे छोड़ेंगे उतना आपके लिए औस भी का काल करेगा अब इसमें आपका एड़ी जो है नितंब में सटाने का भी परयाद करेंगे जो बुजूर्ग हैं वो धीरे धीरे करेंगे और जो नौजवान है वो धीरी से भी कर सकते हैं तो ये पहला भ्यास है धीरे धीरे करना अब इसका दूसरा अभ्यास है धीरे धीरे कमर पे हाथ रह करके और दाहिने पर को सास भरते उठाना और वाये पर से थोड़ा उचाल मारना है इसमें और सासों को छोड़ते भी पर रखेंगे नीचे फिर वाये पर को भी उच्छाल मारते हैं उठाना है और जो बुजूर्ग है जिनको घुटना में या कमन में दर्द है वो सास भरते हुए कि वह इतना उठाएंगे और गिराएंगे कभी भी जब वर्दस्ति नहीं करना है कोई अभ्यास में धीरे धीरे सास भरते हुए और फोटे हुए पैर को रखेंगे और जो नौजवान है जो छोटे बच्चे हैं वो धीरे धीरे ऐसा तेजी सेभी कर लेंगे और आप लोग धीरे धीरे करेंगे कि रोग देते हैं दूसरा अभ्यास हुआ यह जब हम अभ्यास करते हैं तो साधानी रखना है कि हमें करेंगे